का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको Kenaf Hibiscus का पहला फूल जो मेरे गार्डन में खिले हुए हैं, इसके बारे में बताऊंगी। और ये प्लांट्स मैं अक्सर आपको अपडेट दिखाती रही हूँ कि मैंने ये नर्सरी से लिया था, कितने दिन पहले लिया था, ये भी मैं हमेशा आपको बताती रही। तो ये देखिए नए जो मेरे फ्रेंड्स हैं, न्यू जो आए हैं इस चैनल पर, तो उनके लिए मैं बता देती हूँ। मैंने ये जुलाई में के टाइमिंग ये प्लांट्स, छोटा सा प्लांट था, हम्म, और मैंने जब ये लिया था तब मैंने छोटा सा प्लांट को लगाया था। ये सीड्स के थ्रू भी ग्रो किया जाता है और कटिंग के थ्रू भी ग्रो किया जाता है। फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है इसमें। तो देख रहे हैं ना, पूरी स्टिक पे बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। मेरे यहाँ आज फूल जो खिले हुए हैं ये सारे पहले फूल हैं, आज फर्स्ट टाइम ये फूल खिले हैं। तो मैंने फ्रेंड्स ने कहा था कि इसमें जब फ्लावरिंग जब भी स्टार्टिंग हो जाए तब आप मुझे इसका अपडेट ज़रूर दीजिएगा। तो देखिए आज मैं आपको अपडेट दे रही हूँ। बहुत अच्छी फ्लावरिंग, देखिए टिप तक इसमें फ्लावरिंग होती है। और ये प्लांट मैं ग्रो बैग्स में लगाई हुई हूँ और देखिए हाइट देख रहे हैं ना, इतना बड़ा है कि मैं वहाँ तक पहुँचने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है, कितना लंबा प्लांट है। और हम अगर हम पॉट में लगाते हैं, मैंने इसको ग्रो बैग्स में है, ज़्यादा बड़ा ग्रो बैग्स नहीं है, मैं आपको दिखाऊंगी। उसमें लगा देखिए पूरे सारी ब्रांचेस पे बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी। अभी पहला फ्लावर है और खिल रहे हैं, स्टार्टिंग हो गई है। और देखिए कितने खूबसूरत। तो आज इसके बारे में थोड़ी सी care टिप्स आपको बता देती हूँ, जिससे आप भी इस टाइम नर्सरी से जाके या सीड्स को ग्रो कर सकते हैं। ये ग्रो कर दीजिए, फ्लावरिंग बहुत अच्छी आपको मिलने वाली है। या आपको कटिंग मिल जाए आपके फ्रेंड्स या किसी रिलेटिव के यहाँ, तो उसकी कटिंग लगा लीजिए। इसकी पत्तियाँ बहुत अच्छी लगती हैं मुझे, इसमें जो कट होता है बहुत प्यारी लगती है। देख रहे हैं ना, ये देखिए ग्रो बैग्स में लगा हुआ कितना लंबा, आपने खुद आइडिया लगा लिया था। ये मेरा ग्रो बैग्स में लगा हुआ प्लांट है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। और देखिए इसकी टिप तक होता है। तो केनाफ जो बहुत प्यारी फ्लावरिंग करने वाली भी, देखिए कल इसको खिल जाएगा फूल, इस तरह से इसका एक लुक आता है, बहुत प्यारा लगता है। तो इस प्लांट को आप लेके आइए और इसको हम आधे दिन की धूप देते हैं, जैसे मॉर्निंग में धूप इसमें स्टार्टिंग हो जाती है। और देख रहे हैं ना, मॉर्निंग में इतनी यहाँ तक धूप हो गई है। अभी मेरे यहाँ सात बजा हुआ है, तो यहाँ तक कि दो तीन दिन से बारिश हो रही है, तो आज धूप निकली हुई है। तो इसमें फूल खिले हैं और इतनी धूप लगती है और इसके पूरे जैसे कि दो बजे तक इसमें धूप लगती है। उसके बाद में शेड में आ जाता है, फिर इसकी दीवार का शेड आ जाता है इसके ऊपर। तो इसमें फ्लावरिंग का आपको मैंने बता दिया है कैसे हो रही है। और शेड की धूप के बारे में बात हो गई। अब बात कर लेते हैं मिट्टी की। देखिए जब भी मैंने इसको प्लांट को जब लगाया था तब मैंने इसको मिट्टी जो दी थी, मैं अपने जो मैंने वैसे तो कोशिश कीजिए कोई भी मिट्टी आप ग्राउंड में लगा रहे तो कोई भी मिट्टी आप लगा सकते हैं, लग जाएगा। अगर पॉट में देना लगाते हैं तो मिट्टी कम होती तो उसको हमें वेल ड्रेन्ड सॉइल देनी होनी होती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, थर्टी परसेंट हमने अपने गार्डन की जो लीव्स हैं वो मैंने सारी ऐड कर ली थी और थर्टी परसेंट मैंने इसमें काउ डंक ऐड कर लिया था और फोर्टी परसेंट मैंने इसमें मिट्टी ऐड कर ली थी जो हम गार्डन की यूज करते हैं, वो ऐड करके लगा दी। इसको मैंने रिच सॉइल दी थी। ठीक है, रिच सॉइल देने से मुझे ये फ़ायदा हुआ कि फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी आ रही है, पूरे टिप तक फ्लावर है। मैंने और भी प्लांट्स देखे हैं तो उसमें फ्लावरिंग अच्छी नहीं होती कि हम उसमें लोग खाद नहीं अच्छी दे पाते हैं। अगर हम इसे रिच सॉइल दे देंगे तो इस प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग, देख रहे हैं पूरी टिप तक फूल हो रहे हैं, इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और अगर आपके प्लांट में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम और होती है, पानी कैसे देनी होता है, तो कि इस प्लांट में हम पानी सभी प्लांटों को देते हैं। अगर इसमें पानी की कमी होगी तो खुद ही इसकी पत्तियाँ जो देख रहे हैं ना, सारी मुरझा जाती हैं। आपको पता चल जाएगा कि इसकी मिट्टी हल्की सी ड्राई होने होने के बाद ही पत्तियाँ मुरझा जाती हैं। अगर हम इस प्लांट को न्यूट्रिएंट से पानी दे रहे हैं तो मॉर्निंग में कोशिश कीजिए, मॉर्निंग में पानी दे दीजिए, फिर आपको नेक्स्ट मॉर्निंग दीजिए, इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी और फंगस भी नहीं लगेगी। और अगर डेली मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम दे रहे हैं तो मत दीजिएगा, एक टाइम पानी दीजिए। और ज़्यादा पानी देने से फंगस लग जाती है, जिससे हमारे प्लांट ख़राब होने के पूरे चांसेस हो जाते हैं। तो ये बात की कोशिश और ज़रूर कीजिएगा। आप कटिंग लगाना चाहते हैं कोई भी स्टिक इसकी ले लीजिए, वो कटिंग लगा लीजिए, चाहे मिट्टी में लगा लीजिए, चाहे किसी में लगा, मिट्टी के जैसे कि आपके पास पॉट है, सॉइल में लगा लीजिए कोई भी, तो उसमें वो सर्वाइव कर जाएगी। कटिंग रेनी सीज़न में भी लगाते हैं, सीड्स अभी भी आप ग्रो कर सकते हैं और बहुत अच्छी फ्लावरिंग में आपको मिलने वाली है। तो इसके अकॉर्डिंग आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे वीडियो पे कमेंट कीजिए। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।